सिद्धार्थ आईटीआई द्वारा चलाए जा रहे ऑनलाइन क्लास में मैं शिव सर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel gain knowledge technical में। आज मैं आप लोगों के लिए ट्रेड थ्योरी वेल्डर में ELECTRODES के बारे में बताने जा रहा हूं कि ELECTRODES हैं क्या, ELECTRODES होते कितने प्रकार के हैं और ELECTRODES का क्या काम होता है, ELECTRODES का यूज कैसे करते हैं। तो इन सारे टॉपिक्स को मैं एक एक करके आज डिफाइन करूंगा और आपको इसके बारे में बताऊंगा। और आप लोगों को ये सबसे पहले बता दूं कि अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले जो है बेल आइकन को प्रेस करके आ, सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद जो है लाइक और शेयर करना ना भूलें, ठीक है। तो आते हैं अपने टॉपिक पे, ELECTRODES. तो देखिए, ELECTRODES आर्क वेल्डिंग द्वारा करने के लिए यह एक आपको फ्लक्स कोटेड और विदाउट फ्लक्स कोटेड दो प्रकार के ELECTRODES होते हैं जो आर्क वेल्डिंग में उपयोग किया जाता है। अब है कि आर्क वेल्डिंग का काम क्या है। आर्क वेल्डिंग का काम है वर्कपीस और आर्क के बीच में आर्क को स्थापित करना। इलेक्ट्रोड जो है आपका वर्कपीस के ऊपर जो है वो मेटल को फिल भी करता है, भरता भी है, तब जा कर के आपका वेल्डिंग का काम होता है। तो जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, पहला जो फिगर है ये है हमारा नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड का। नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड का मतलब यह वह इलेक्ट्रोड है जो फिलर धातु प्रदान नहीं करती है, जैसे कार्बन, टंगस्टन इत्यादि। तो ये जो नॉन कंज्यूमर, नॉन कंज्यूमेबल जो फिलर इलेक्ट्रोड है, इसका उपयोग आपका टंगस्टन आर्क वेल्डिंग और कार्बन आर्क वेल्डिंग में किया जाता है। अब हम देखते हैं इस फिगर में क्या-क्या है। फिगर में जैसे देखने से ही देखिए, फिगर को गौर से देखिए तो नीचे जो है सबसे नीचे हमारा वर्कपीस है, वर्कपीस, और उसके बाद जो है देखिए बेस मेटल है। बेस मेटल मीन्स आधार धातु। उसके बाद जो है आर्क स्ट्रीम है, फिर गैसियस शील्ड है, मतलब शील्ड गैस इसके द्वारा छोड़ी जाती है। उसके ऊपर एक जो है एक्सट्रेटेड कोटिंग है। उसके बाद देखिए लेफ्ट साइड में हमारा इलेक्ट्रोड कंज्यूमेबल है। उसके बाद मोल्टन पुल है जो नीचे जमा हो रहा है, और coating is deposited as slag, जो कोटिंग जमा हो रहा है वो हमारा स्लैग के रूप में जमा हो रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा दूसरा इलेक्ट्रोड। दूसरा इलेक्ट्रोड जो है वो आप देखिए, जो हमारा कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है। कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड में यह वह इलेक्ट्रोड है जो फिलर धातु प्रदान करती है, जैसे कि मेटेलिक इलेक्ट्रोड, ये जो है वेयर और ढकी हुई दोनों आती हैं। अब आगे जो है हम देखते हैं नेक्स्ट हमारा बेयर इलेक्ट्रोड आता है। वेयर मीन्स होता है नंगी, या एक फिलर मेटल इलेक्ट्रोड है जो कि आर्क वेल्डिंग में प्रयोग की जाती है, जिसमें बिना कोटिंग के धातु की वेयर वायर होती है, मतलब नंगी तार होती है। नेक्स्ट फिगर को देखते हैं, हमारा कवर्ड इलेक्ट्रोड है। या आर्क वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली हो वह जो है फिलर इलेक्ट्रोड है जिस पर फ्लक्स की कोटिंग की हुई होती है, जिसमें मेटल की कोर वायर होती है जिस पर मोटी कवरिंग की होती है, जिससे वेल्ड मेटल के प्रॉपर्टीज में सुधार किया जा सकता है और वेल्डिंग सुगमता से की जा सकती है। अब हम जानते हैं कि वेयर वायर इलेक्ट्रोड का प्रयोग कब किया जाता है और अगर नहीं किया जाता है तो क्यों नहीं किया जाता है, इसका क्या रीज़न है। तो देखिए, जो वेयर इलेक्ट्रोड है इसका अधिकतर प्रयोग नहीं होता है, क्योंकि इससे निम्नलिखित हानियाँ होती हैं। क्या हानियाँ होती है? तो पहला है आपका कि इससे आर्क को बनाए रखना मुश्किल होता है। दूसरा हानि यह है आपका कि बनाया गया वेल्ड अच्छी क्वालिटी का नहीं होता है। तीसरा है कि पिघली धातु ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को हवा से सोख लेती है और उसे न केवल हार्ड व ब्रिटल बनाती है परंतु अंदर से छिद्र भी कर देती है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट हानि ये होता है कि करंट के जाने की जो क्षमता कैपेसिटी होती है वह कम होती है। नेक्स्ट हमारा जो है वो है कि यह जल्दी से ही लाल और गर्म हो जाता है, यह जल्दी से ही लाल व गर्म हो जाता है। उसके बाद इसकी हानि यह है कि यह अधिक स्पेटर और जो है उथली हुई पेनिट्रेशन देती है। तो वेयर वायर की ये जो है हमारी हानियाँ है, वेयर वायर से ये हानि होती है। अब हम नेक्स्ट जानते हैं कोटेड फ्लक्स के बारे में। कोटेड जो कवर्ड फ्लक्स होती है जिस पर ढकी होती है। अब कवर्ड फ्लक्स का फ़ायदा ये है कि इससे हम आसानी से वेल्डिंग कर सकते हैं। यह जो है आसानी से हम वेल्डिंग कर सकते हैं और आर्क को आसानी से बनाए रख सकते हैं। दूसरा ये है कि जो मेरा बनाया गया वेल्ड है वो अच्छी क्वालिटी का होता है। तीसरा इससे लाभ यह है कि पिघली धातु और ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को हवा से या नहीं सोखती है और उसे न केवल हार्ड और ब्रिटल बनाती है, परंतु अंदर से छिद्रिल भी नहीं करती है। उसके बाद इसके द्वारा करंट के जाने की क्षमता अधिक होती है और यह जल्दी लाल गर्म नहीं होता है। तो अब नेक्स्ट हम देखते हैं दूसरा हमारा जो पिक्चर में दिखाई दे रहा है अनकोटेड इलेक्ट्रोड और कोटेड इलेक्ट्रोड में आप देख रहे हैं कि किस तरह का जो है ये बन रहा है। तो आप जो है कवर्ड इलेक्ट्रोड को जाने, कवर्ड इलेक्ट्रोड में भी मैंने बताया कि ये फ़ायदा होता है। अब कवर्ड इलेक्ट्रोड का एक और फ़ायदा भी है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग विधि में विभिन्न प्रकार की कवर्ड इलेक्ट्रोड जो है आपको उपयोग में लाई जाती है। बुनियादी तौर पर ये इलेक्ट्रोड एक जैसी होती है, परंतु कोर का मेटल एलॉय या कोटिंग की कंपोजिशन अलग-अलग प्रकार की होती है। कोटिंग रॉड के साथ यह जल जाती है और गैस शील्ड के रूप में बन जाती है, जिससे वेल्ड जोन को हवा में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से संरक्षण मिल जाता है। धातु को सही पथ पर ट्रांसफर करने के लिए यह कोटिंग गन एक गन बैरल एक्शन प्रदान करती है। यह इलेक्ट्रोड को अधिक गर्म रेड हॉट भी होने नहीं देती है। तो ये आपका फायदा है फ्लक्स कोटेड ELECTRODES का। अब हम जानते हैं composition of flux coated electrode, मतलब फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड का में क्या क्या जो है कंपोजिशन, क्या क्या पदार्थ मिला हुआ रहता है, इसके बारे में हम जानते हैं। तो देखिए फ्लक्स कोटिंग में मिलाने वाले पदार्थ के इस प्रकार हैं। पहला ऑक्सीडाइजिंग पदार्थ हैं जो ऑक्सीजन को उसमें प्रवेश होने से रोकती हैं। फिर है हमारा रिड्यूसिंग पदार्थ मिला रहता है। उसके बाद आयोनाइजिंग पदार्थ रहता है, स्लैग फॉर्मिंग पदार्थ रहता है, ऑर्गेनिक पदार्थ रहता है और बाइंडर्स रहता है। तो ये अब उसके उदाहरण भी है, जैसे ऑक्सीडाइजिंग पदार्थ के उदाहरण क्या है तो आयरन ऑक्साइड। उसके बाद इसका कार्य क्या है, धातु के बहाव को फ्री बनाने के लिए। अब रिड्यूसिंग पदार्थ हैं, इसमें क्या आता है तो फेरोमैग्नीज, फेरोसिलिकन, फेरोटिटानियम जो है कैल्शियम, स्पार और रूटाइल। उसके बाद इसका काम क्या है, वेल्ड धातु को डीऑक्सीडाइज के लिए। उसके बाद जो आपका आयोनाइजिंग पदार्थ है, आयोनाइजिंग पदार्थ के रूप में आपका उपयोग में आता है कार्बोनेट्स, डोलोमाइट, एल्केरियस स्पार या मैग्नेटाइट। उसके बाद इसका काम क्या है तो आर्क को बनाए रखने के लिए।
नेक्स्ट आपका आता है स्लैग फॉर्मिंग। इसमें क्या यूज होता है? तो लकड़ी का बुरादा, डेक्स्ट्राइल या सेलुलोज। इसका क्या काम है कि स्लैग उत्पन्न करने के लिए जिसमें नुकसान, जिससे जो है वातावरण में नुकसानदायक प्रभावों से बचाव किया जा सके। नेक्स्ट है हमारा ऑर्गेनिक पदार्थ। ऑर्गेनिक पदार्थ हमारा नेक्स्ट है। तो ऑर्गेनिक पदार्थ में हमारा दिया हुआ है कि कोयलोन या बेंटोनाइट और टाल्क, कायोलिन और बेंटोनाइट और टाल्क इसमें उपयोग किया जाता है, जिसका कार्य है कि गैस उत्पन्न करने के लिए जिससे मटेरियल को ट्रांसफ़र होने में सहायता मिल सके। उसके बाद बाइंडर्स, बाइंडर्स जो है इसका काम है ये कि कोर वायर पर कोटिंग करने में यह सहायक होती है। अब देखिए हम कुछ जानते हैं इलेक्ट्रोड कोटिंग फ्लक्स का टिपिकल आदर्श सूत्र, मतलब typical formula of electrode coating. इसमें क्या क्या मिला जाता है, जैसे आयरन पाउडर आपका, इसका परसेंटेज होता है thirty five percent, ferromanganese two percent, mica two percent, ferrosilicon two percent, ferrotitanium two percent, rutile आपका फाइव परसेंट, पोटेशियम फेल्डस्पार तीन परसेंट, लाइमस्टोन बीस परसेंट, डोलोमाइट आठ परसेंट, फ्लोस्पार अठारह परसेंट, एल्यूमिनियम मैग्नीशियम आपका पोटेशियम सिलिकॉन ये तीन और बाइंडर यूज में आते हैं। तो आज इतना ही। आज मैंने आपको ELECTRODES क्या है, ELECTRODES कितने प्रकार के होते हैं, ELECTRODES में जो है का क्या कंपोजिशन होता है, कंपोजिशन ऑफ फ्लक्स कोटिंग, उसके बाद आपको typical formula of an electrode coating इसके बारे में बताया। आज इतना ही। आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में ELECTRODES के बारे में और अच्छा से आपको कोटिंग फैक्टर, उसके बाद जो है डेफिनेशन ऑफ वेल्डिंग पोजीशन, तो ये सब मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। आज इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।